हेलो गाइस, स्वागत है आपका Wilcom 2006 के तीसरे क्लास में। इसमें हम 100 वर्टिकल के तीन मेनू देखने वाले हैं। पहला है 100 pointer toolbar, यहाँ पे आप देख सकते हो ये पहला लाइन है वो ये है 100 pointer toolbar. दूसरा है इनपुट टूलबार, ये दूसरा लाइन। ये हमने सब दूसरे क्लास में देख लिया है कैसे सब काम करता है। तीसरा है 100 travel toolbar, इससे हम मशीन चला सकते हैं, आगे चलाना है, मशीन पीछे चलाना है, सब यहाँ से कर पाते। ये तीसरी लाइन है, ये इसकी है 100 travel toolbar की। और ये है 100 image toolbar. ये नॉर्मल है फ्रेंड्स, ये आप इस मेनू के जरिए ऐसे शेप बना सकते हो, लेकिन ये वेक्टर बनते डिजाइन नहीं ड्रॉ होता है। इसको पहले आप ड्रॉ करके बाद में स्टिचेस में कन्वर्ट कर सकते हो। और एक टूल बार है कलर, तो इस क्लास में हम इसके बारे में भी जानेंगे। तो फ्रेंड्स, इस क्लास में हम ये एक, दो और ये तीन और ये चार मेनू बार के बारे में सीखेंगे, ये सब कैसे काम करता है। फ्रेंड्स, मैं आगे के क्लास में आपको दो तीन ऑप्शन सिखाना भूल गया था। आपको इस ऑब्जेक्ट को मूव करना है तो एरो से कर सकते हो, ऐसे सीधा कर सकते हो, ऊपर ले सकते हो, नीचे भी ले सकते हो, और ऐसे सिलेक्ट करके भी ऐसे इसका पोजीशन चेंज कर सकते हो फ्रेंड्स। अगर आपको यहाँ से इसको सीधा यहाँ लेना है तो इसको सिलेक्ट करके रखना है लेफ्ट क्लिक से, बाद में कंट्रोल दबा के रखना है। आप देख सकते हो माउस राइट साइड में लोगे तो राइट सीधा जाएगा और लेफ्ट में लोगे तो लेफ्ट सीधा जाएगा। आप देख सकते हो ये नॉर्मल है, और मैं आपको अगले क्लास में बताना भूल गया था, इसलिए इस क्लास में बता देता हूँ फ्रेंड्स। आप देख सकते हो अगर ऊपर लेना है तो माउस को ऊपर ले जाओगे, नीचे लेना है तो माउस को नीचे ले जाओगे फ्रेंड्स। तो ये आप देख सकते हो ऐसा का कंट्रोल दबा के रखना है, आप देख सकते हो। इसके लिए आपको लेफ्ट क्लिक से पकड़ के रखना है, बाद में कंट्रोल दबाना है, बाद में इसे आप इसे राइट लेफ्ट सीधा ले सकते हो फ्रेंड्स, ऊपर नीचे भी और राइट और लेफ्ट में भी फ्रेंड्स। तो ये एक इम्पोर्टेंट ऑप्शन था फ्रेंड्स, मैंने आपको बता दिया। तो पहले हम जाएंगे यहाँ पे फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हो ये पहला है सिलेक्ट ऑब्जेक्ट। अगर आपको किसी भी ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है या कोई भी ऑब्जेक्ट बना के आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये सीधा सिलेक्ट हो जाएगा। इसका शॉर्टकट की ओ है। अगर आप ऐसे कोई शेप बनाते हो तो आपको सीधा ये सिलेक्ट करना है तो यहाँ से कर सकते हो या वो शॉर्टकट की दबाओगे तो भी ये सीधा सिलेक्ट कर लेगा। ये हो गया हमारा सिलेक्ट ऑब्जेक्ट टूल फ्रेंड्स। और ये है polygon selection line selection tool friends. यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रेंड्स, यहाँ पे ये दो ऑब्जेक्ट है। अगर आपको ये एक सिलेक्ट करना है तो ऐसे भी कर सकते हो, और अगर ऐसे करके आप सिलेक्ट कर रहे हो और दूसरा भी ऑब्जेक्ट ऐसे साथ में दो सिलेक्ट हो जाते तो आप बराबर सिलेक्शन नहीं कर पाते हो। तो यहाँ पे इसको सिलेक्ट करने के लिए पॉलीगॉन सिलेक्शन टूल दिया गया है। इसके ऊपर क्लिक करके जिस ऑब्जेक्ट को आपको सिलेक्ट करना है उसको ऐसे कवर करना है और ऐसे कवर करके एंटर करोगे तो आप देख सकते हो जितने पे ये लाइन बना था वो सब सिलेक्ट हो गया फ्रेंड्स। फिर से एक बार देखेंगे, सिलेक्ट करेंगे, आप देख सकते हो राउंड किया और एंटर किया तो इसे आप सिलेक्ट कर सकते हो। ये दूसरा है रीशेप ऑब्जेक्ट। फ्रेंड्स, अगर आपने ये ऑब्जेक्ट बना लिया है और इससे फिर से रीशेप करना है तो यहाँ से क्लिक कर सकते हो। मैंने आपको दूसरे क्लास में भी बताया था, अगर आपको ऑब्जेक्ट बना के इसको रिपेयर करना है तो आपको एच दबाना है। इसे सिलेक्ट कर लिया और एच दबाया तो आप देख सकते हो ये सिलेक्ट हो गया रीशेप्ड ऑब्जेक्ट। ये इसका शॉर्टकट की है एच रीशेप करने के लिए फ्रेंड्स। ये आप देख सकते हो स्टिच एडिट, आप यहाँ पे देख सकते हो स्टिचेस सब यहाँ पे है। अगर आपको मशीन सीधा यहाँ पे लेना है तो इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो जिस स्टिच पे आपको मशीन लेना था यहाँ पे आ जाएगा। इसका शॉर्टकट की ई है फ्रेंड्स। अब आप ई दबा के जिस स्टिच पे मशीन लेना है वहाँ पे ले सकते हो। समझ लो कि आपको ये स्टिच पे मशीन लेना है तो ई प्रेस करोगे, बाद में यहाँ पे क्लिक करोगे तो सीधा ही मशीन यहाँ पे आ जाएगा। बाद में स्केप दबा देना है ताकि ये मेनू को छोड़ दे फ्रेंड्स। फिर से बता देता हूँ, अगर आपको इस स्टिच पे मशीन लाना है फ्रेंड्स तो इसका शॉर्टकट की ई है और यहाँ पे मेनू भी है। यहाँ क्लिक करके भी आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो सीधा मशीन यहाँ पे आ जाएगा। और ई दबा के भी जिस स्टिच पे मशीन लेना है, समझ लो कि यहाँ पे लेना है तो यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आ जाएगा फ्रेंड्स। ये हमें पंचिंग में काम आने वाला है, वो आगे हम सीखेंगे फ्रेंड्स जब भी पंचिंग करते हैं।
तब ये टूल्स काम आता है फ्रेंड्स। ये आप देख सकते हो फ्रेंड्स, कीप लास्ट स्टिच, ये किसी काम का नहीं है फ्रेंड्स, नहीं देखेंगे इसको। ये टाई ऑफ है फ्रेंड्स। जब भी कोई ऑब्जेक्ट बन के ख़त्म करता है मशीन तो लास्ट में टाई बनाता है ताकि ये धागा यहाँ से खुल ना जाए फ्रेंड्स। ये देख सकते हो यहाँ पे तीन चार स्टिच मार रहा है मशीन, ये टाई है, यहाँ पे टाई बना रहा है मशीन। एक बहुत ही अच्छा फंक्शन है फ्रेंड्स, इसको आपको ऑफ नहीं करना है। अगर ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके ये बंद कर दोगे तो यहाँ मशीन टाई नहीं बनाएगा, ऐसे ही छोड़ देगा। तो आपको ये टाई ऑफ नहीं करना है फ्रेंड्स, टाई ऑन ही रखना है, क्योंकि जब भी आपका ऑब्जेक्ट बन के पूरा होगा तो वहाँ पे मशीन दो तीन स्टिचेस लगा देगा, जिसकी वजह से आपका जो वर्क बना होता है वो खुलेगा नहीं फ्रेंड्स। तो ये टाई ऑफ है फ्रेंड्स, ये टर्म है फ्रेंड्स, इसको जानने की जरूरत नहीं है। ये आप डिजाइन बनाते जाओगे तो ऑटोमेटिक सेट होता जाएगा। ये एम्प्टी फंक्शन है फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हो यूज्ड है। आप एम्प्टी कर दोगे तो यहाँ से वो जो भी फंक्शन होगा वो निकाल देगा फ्रेंड्स। आप देख सकते हो फ्रेंड्स यहाँ पे टाई ऑफ है, यहाँ पे आप एम्प्टी फंक्शन पे क्लिक करोगे तो ये टाई ऑफ निकाल देगा, फंक्शन वो निकल जाएगा, टाई नहीं लगेगा फ्रेंड्स। तो ये फंक्शन क्लियर करने के लिए तो ये भी इसकी भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं रहती है फ्रेंड्स, हमें फंक्शन तो रखने ही होते हैं डिजाइन में। अभी कभी-कभी कुछ दिक्कत आता है तो आप यहाँ से इसे फंक्शन को निकाल सकते हो फ्रेंड्स। ये आप देख सकते हो फ्रेंड्स बैक ट्रैक है। अगर आपने कुछ ऐसा रन बनाया हुआ है आप देख सकते हो, तो मशीन यहाँ से यहाँ जा रहा है और इसे सिलेक्ट करके बैक ट्रैक आइकॉन पे क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो मशीन यहाँ से गया और यहाँ से रिटर्न आया। ये पंचिंग के वक्त काम आता है फ्रेंड्स, आप देख सकते हो आगे गया और ये रिटर्न आ रहा है फ्रेंड्स, आप देख सकते हो। ये है बैक ट्रैक फ्रेंड्स। तो ये हमारा पूरा का पूरा हो गया है शो pointer toolbar. ये है सिलेक्ट करने के लिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हो ये सिलेक्ट मेनू है फ्रेंड्स। अगर आप किसी भी ऑब्जेक्ट बनाते हो ऐसे और इसके ऊपर क्लिक करोगे तो ये सिलेक्ट हो जाएगा, और ओ दबा के भी सिलेक्ट कर सकते हो, इसका शॉर्टकट की ओ है फ्रेंड्स। ये है फ्रेंड्स पॉलीगॉन सिलेक्शन टूल। इसको सिलेक्ट करके ऐसे जिस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है उसके सब साइड आपको ऐसा मार्क बनाना है और एंटर करना है तो ये सिलेक्ट हो जाता है फ्रेंड्स। रिसेप्ट ऑब्जेक्ट, आपको इस ऑब्जेक्ट को रिसेप्ट करना है तो इसे सिलेक्ट करके इसके ऊपर क्लिक करोगे या एच दबा के इसके ऊपर क्लिक करोगे इसका शॉर्टकट की रीशेप का एच है फ्रेंड्स। ये स्टिच एडिट, इसका शॉर्टकट की ई है फ्रेंड्स, मैंने बता दिया। अगर आपको स्टिच पे मशीन ले जाना है तो स्टिच एडिट सिलेक्ट करके यहाँ पे आपको क्लिक करना है तो मशीन वहाँ पे आ जाएगा फ्रेंड्स। ई दबा के भी आप जहाँ मशीन रखना है वहाँ पे रख सकते हो। Keep last stitch, omit last stitch, ये किस काम का नहीं है। ये टाई ऑफ है फ्रेंड्स, जब भी ऑब्जेक्ट पूरा है तो वहाँ मशीन टाई लगाता है। ये है टीम, ये ऑटोमेटिक सेट हो जाता है। और ये फंक्शन क्लियर करने के लिए सब एम्प्टी फंक्शन फ्रेंड्स। अगर आपको फंक्शन क्लियर करना है तो इसके ऊपर क्लिक करोगे तो फंक्शन क्लियर हो जाएंगे। और ये बैक ट्रैक फ्रेंड्स, रिपीट कहते हैं इसको। इसको सिलेक्ट करके आप रिपीट करोगे तो इसका उल्टा बना देगा। आप देख सकते हो ये यहाँ से यहाँ जा रहा है। इसे सिलेक्ट करके मैं रिपीट पे क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हो ये रिपीट बना दिया उल्टा, ये यहाँ से यहाँ जा रहा है, आप देख सकते हो। तो ये सब हमारे शो pointer toolbar हो गए फ्रेंड्स। आगे देखेंगे शो ट्रैवल टूल बार फ्रेंड्स, ये देख सकते हो ये सब ट्रैवल टूल बार है मशीन को चलाने के लिए फ्रेंड्स। पहला है स्टार्ट और एंड डिजाइन, देख सकते हो यहाँ से डिजाइन स्टार्ट हो रहा है। इसके ऊपर लेफ्ट क्लिक करोगे तो मशीन होम पॉइंट पे आ जाएगा फ्रेंड्स। ये आपका नीडल है, प्लस का साइन देख सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे आपका ये नीडल है फ्रेंड्स। इसके ऊपर राइट क्लिक करोगे तो ये एंड पॉइंट पे चला जाएगा जहाँ पे आपका डिजाइन पूरा हो रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा ये डिजाइन यहाँ पे पूरा हो रहा है, तो ये नीडल लास्ट पॉइंट पे आ गया है। इसका शॉर्टकट की फ्रेंड्स होम और एंड है, आप देख सकते हो मैंने होम दबाया तो मशीन जहाँ डिजाइन स्टार्ट करता है वहाँ चला गया, और मैंने ये एंड दबाया तो आप देख सकते हो मशीन जहाँ मेरा डिजाइन पूरा हो, हो रहा है वहाँ पे चला गया। तो फ्रेंड्स ये हो गया स्टार्ट एंड डिजाइन। यहाँ पे आप देख सकते हो ट्रैवल बाय ऑब्जेक्ट, आप यहाँ पे देख सकते हो ये एक मेरा ऑब्जेक्ट ये रन बना हुआ है यहाँ पे, और ये दूसरा ये आप देख सकते हो ये शेप है। तो अगर आपको शेप वाइज मशीन चलाना है तो यहाँ पे आप राइट और लेफ्ट क्लिक करके चला सकते हो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो। आपको सब ऐसा करके देखना है वरना कुछ नहीं मालूम पड़ेगा फ्रेंड्स। या आप पंचिंग सीखोगे तब आपको मालूम पड़ेगा कि ये सब किस काम में आता है। तो नॉर्मली ये हमको सीख लेना है बराबर से, ये बहुत काम आने वाला है फ्रेंड्स। ट्रैवल बाय ऑब्जेक्ट का शॉर्टकट की है शिफ्ट टी, शिफ्ट टी से पीछे चलेगा और कंट्रोल टी से आगे चलेगा फ्रेंड्स, आप देख सकते हो। ये ऑब्जेक्ट बाय ऑब्जेक्ट चलता है। अगर ये ऑब्जेक्ट है तो ये पूरा का पूरा चल जाता है, देख सकते हो। शिफ्ट टी से पीछे चलेगा और कंट्रोल टी से आगे चलेगा फ्रेंड्स। ये ऑब्जेक्ट वाइज चलता है। तो ये हो गया ट्रैवल बाय ऑब्जेक्ट। ये आप देख सकते हो फ्रेंड्स ट्रैवल बाय सेगमेंट, ये भी इसके जैसा ही है, इसकी ज़रूरत नहीं रहती है फ्रेंड्स। आप ये देख लोगे तो भी चल जाएगा। ये है फ्रेंड्स ट्रैवल बाय कलर। इसके ऊपर आप लेफ्ट क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो पूरा का पूरा रेड कलर था वो मशीन चल के पीछे आ गया। और राइट क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो रेड कलर जितना भी था उतना चल के आगे चला गया। तो इसे आप चला सकते हो machine colour wise friends. Right click और लेफ्ट क्लिक से चलाना है फ्रेंड्स। ये हो गया ट्रैवल बाय कलर। ये है ट्रैवल बाय फंक्शन फ्रेंड्स। आप इसके ऊपर लेफ्ट क्लिक करोगे तो पीछे चलेगा मशीन, लेकिन जहाँ पे आप जंप आएगा वहाँ पे मशीन रुक जाएगा फ्रेंड्स। ये आप यहाँ पे देख सकते हो। डिजाइन में जंप देखने के लिए इसी टूल का यूज होता है फ्रेंड्स। इसके ऊपर राइट क्लिक करके देख सकते हो, ये जंप पे एक एक स्टिच ही चलाएगा, आप देख सकते हो। फिर से यहाँ पे जंप आ गया तो यहाँ मशीन रुक गया फ्रेंड्स, आप देख सकते हो। ये लेफ्ट क्लिक से पीछे चलता है, देख सकते हो, और राइट क्लिक से आगे चलेगा। तो ये हो गया ट्रैवल बाय फंक्शन। ये है थाउजेंड स्टिच फ्रेंड्स। इससे एक हज़ार स्टिच आगे और एक हज़ार स्टिच पीछे चला सकते हो। इससे सौ स्टिच आगे पीछे चलेगा फ्रेंड्स, आप देख सकते हो। और इससे दस स्टिच आगे पीछे चलेगा और ये एक स्टिच है फ्रेंड्स, स्टिच टू स्टिच चलेगा ये। इसका शॉर्टकट की एरो है फ्रेंड्स, आप देख सकते हो। लेफ्ट और राइट क्लिक से इसे मशीन चला सकते हो। इसका शॉर्टकट की है दोनों एरो, राइट और लेफ्ट। तो ये सब हमारा हो गया फ्रेंड्स ट्रैवल टूल बार। यहाँ पे आप देख सकते हो ये लास्ट वाला फ्रेंड्स, ये वेक्टर है, इसे image toolbar कहते हैं फ्रेंड्स। ये पहला है लाइन, लाइन को सिलेक्ट करके लेफ्ट क्लिक और लेफ्ट क्लिक, आप देख सकते हो। इसमें एंटर नहीं मारना होता है, ये सीधा ही बन जाता है दो क्लिक से। ये सब वेक्टर है फ्रेंड्स, ये डिजाइन नहीं है फ्रेंड्स, सिर्फ आपको ये मार्किंग के लिए यूज करना है फ्रेंड्स, आप देख सकते हो। अगर आपको सीधा लाइन बनाना है तो लेफ्ट क्लिक मार के कंट्रोल दबा के रखना है। ये जीरो एंगल हो गया, आगे करोगे तो प्लस होता जाएगा फ्रेंड्स। ये फिफ्टीन फिफ्टीन एंगल प्लस होता जाएगा, आप देख सकते हो। ऐसे कंट्रोल दबा के रखोगे तो।
अगर सीधा लाइन करना है तो कंट्रोल दबा के रखना है ऐसे और ऐसे क्लिक मारोगे। ऊपर सीधा करना है तो ऊपर खी, खींचना है और ये फ्रेंड्स लाइन टूल इसे सिलेक्ट करके आप ऐसा वेक्टर लाइन बना सकते हो। अगर इसको आपको वर्टिकल लाइन बनाना है तो लेफ्ट क्लिक करके कंट्रोल दबा के रखना है। बाद में आप देख सकते हो ऐसे आप सीधा लाइन बना सकते हो। 15 के एंगल पे बना सकते हो, 13 के एंगल पे। बाद में ये 45 एंगल हो गया फ्रेंड्स। कंट्रोल दबा के रखोगे और इसे घुमाओगे तो ये एंगल भी चेंज होता जाएगा। जैसे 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 घुमाते जाओगे 15 एंगल प्लस होता जाएगा फ्रेंड्स, आप देख सकते हो। तो ये हो गया लाइन टूल फ्रेंड्स, इसके अब दबा के छोड़ देंगे। ये है फ्रेंड्स पॉली लाइन। इससे आपको जैसा भी शेप बनाना है ऐसा बना सकते हो। पहले लेफ्ट क्लिक, बाद में अगर गोल बनाना है तो राइट क्लिक, और यहाँ से ऐसे सीधा बनाना है तो फिर से लेफ्ट क्लिक, यहाँ से फिर से सीधा बनाना है तो फिर से लेफ्ट क्लिक, और ड्रॉइंग हो जाए उसके बाद एंटर दबाना है। आप देख सकते हो ये ऐसा बन गया, आप देख सकते हो। तो ये हो गया पॉली लाइन फ्रेंड्स। ये है पॉलीगॉन फ्रेंड्स। जैसे भी बनाना है वैसे बना के एंटर कर देना है तो ये जॉइंट हो जाएगा फ्रेंड्स। पूरा का पूरा फर्स्ट पॉइंट और लास्ट पॉइंट जहाँ पे होता है वहाँ से जॉइंट हो जाता है, आप देख सकते हो। यहाँ क्लिक मारा, left right left right left और एंटर दबाना है। पहला क्लिक और लास्ट क्लिक जहाँ पे था वहाँ से ये जॉइंट हो चुका है फ्रेंड्स। ये सर्कल है फ्रेंड्स, लिप्स, जैसे हमने ये रिंग बनाया था ऐसे ही इसे बनाना है। इसे सिलेक्ट करना है, लेफ्ट क्लिक, और जितने भी साइज का रखना है उतना ऐसा छोटा बड़ा करके समझ लो मुझे इतना रखना है तो यहाँ पे रख के दो बार एंटर दबाना है फ्रेंड्स। आप देख सकते हो ये सर्कल बन गया। लेफ्ट क्लिक, माउस नीचे खींचना है और जितना भी रखना है उतना रख के दो बार एंटर। आप देख सकते हो फ्रेंड्स ये है इलिप्स। इसको भी आप सिलेक्ट करके एडिट कर सकते हो फ्रेंड्स। एच दबाना है, आप देख सकते हो ऐसा भी रखना है वैसा आप रख सकते हो। बाद में एंटर करोगे आप देख सकते हो। ये रेक्टेंगल है, इसे सिलेक्ट करके लेफ्ट क्लिक, बाद में दूसरी बार लेफ्ट क्लिक, ऐसे आप बना सकते हो फ्रेंड्स। हाइट और विड्थ सेम रखना है तो लेफ्ट क्लिक मार के कंट्रोल दबा के रखना है। आप देख सकते हो मैं दबा रहा हूँ तो ये ये विड्थ और हाइट में दोनों सेम बनेगा फ्रेंड्स, आप देख सकते हो।
आप इसका प्रॉपर्टी देख सकते हो, विड्थ और हाइट दोनों सेम है। कंट्रोल दबा के रखना है फ्रेंड्स, रेक्टेंगल को लेफ्ट क्लिक मारना है, बाद में कंट्रोल दबा के रखोगे, बाद में फिर से लेफ्ट क्लिक, देख सकते हो ये रेक्टेंगल है फ्रेंड्स। तो ये हमारे सब हो गए image toolbar friends. Friends आपको बहुत प्रैक्टिस करना है, आइकॉन सब कैसे यूज़ करने हैं स्टेप बाय स्टेप देख लेना है। अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है तो मेरा कांटेक्ट डिटेल नीचे डिस्क्रिप्शन में है, मेरा कांटेक्ट करके आप मुझसे पूछ सकते हो फ्रेंड्स। अब ये हमारा हो गया शो वर्टिकल मेनू, ये इसको तो हमने दूसरे क्लास में ही सीख लिया था फ्रेंड्स। तो ये हमारा तीन ऑप्शन कंप्लीट हो चुका है। पहला है शो pointer toolbar, दूसरा शो टावल टूल बार मशीन चलाने के लिए फ्रेंड्स, और ये तीसरा है शो image toolbar, ये रेक्टेंगल और इलिप्स और सर्कल बनाने के लिए फ्रेंड्स। इसका यूज आप डिजाइन बनाने के लिए कर सकते हो फ्रेंड्स। अब हम देखेंगे कलर टूल बार फ्रेंड्स। यहाँ पे आप देख सकते हो बैकग्राउंड, इसके ऊपर क्लिक करोगे तो एक विंडो खुलेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो पहला है फ्रेंड्स कलर। अगर आपको ये बैकग्राउंड का कलर चेंज करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हो ये बैकग्राउंड है, तो इसका कलर चेंज करने के लिए आपको यहाँ पे एडिट पे क्लिक करना है। अगर आपको ये समझ लो कि पिंक रखना है तो पिंक सिलेक्ट करके ओके करके ओके करना है। तो आप देख सकते हो ये बैकग्राउंड पिंक हो गया फ्रेंड्स। फिर से इसके ऊपर क्लिक करोगे, एडिट में जाओगे, अगर ब्लैक रखना है तो ब्लैक सिलेक्ट करोगे, ओके और ओके, तो ये ब्लैक हो जाएगा फ्रेंड्स। ये जो कलर है फ्रेंड्स ये रेगुलर कलर है, तो इसको चेंज नहीं करोगे तो चलेगा फ्रेंड्स। इसको सिलेक्ट करके ओके कर देंगे, ओके फ्रेंड्स। इसे आप बैकग्राउंड का कलर चेंज कर सकते हो फ्रेंड्स। फिर से बैकग्राउंड में जाएंगे, यहाँ पे आप देख सकते हो फैब्रिक फ्रेंड्स, इसके ऊपर क्लिक करके ब्राउज करके आप किसी भी फोल्डर को ओपन करके समझ लो ये मेरा फैब्रिक है तो इसे ओपन कर सकते हो फ्रेंड्स। सिलेक्ट करके ओके करोगे फ्रेंड्स, आप देख सकते हो ये बैकग्राउंड में आ गया। आप ऐसा करके फैब्रिक भी सिलेक्ट कर सकते हो फ्रेंड्स। इसका ज़रूरत नहीं रहता है, कभी-कभी हाई क्वालिटी फैब्रिक्स रहते हैं तो उससे आप नीचे लेके देख सकते हो आपका डिज़ाइन आपके कपड़े में कैसा लगेगा फ्रेंड्स। ओके कर देंगे, फिर से बैकग्राउंड में जाएंगे। यह बॉर्डर फ्रेंड्स, बॉर्डर का कलर यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो।
ये बॉर्डर हमें ज़्यादातर सेट नहीं करना रहता है, इसका यूज़ बहुत कम होता है फ्रेंड्स। ये है फ्रेंड्स अनसीन, मीन्स के जब आप मशीन पीछे चलाओगे तो ऑब्जेक्ट का कलर कैसा रखना है वो है फ्रेंड्स। आप देख सकते हो मैंने मशीन यहाँ पे इस बीच के स्टिच पे ले लेता हूँ, आप देख सकते हो ये है अनसीन फ्रेंड्स। इसके जब मशीन पीछे चलाओगे तो जितना चला हुआ है वो कैसा दिखेगा और जितना नहीं चला है वो कैसा दिखेगा, वो है ये फ्रेंड्स अनसीन। इसका कलर आप चेंज करोगे फ्रेंड्स, एडिट करके पीला कर दोगे, ओके और ओके। आप देख सकते हो ये मशीन यहाँ तक ये सब चल गया है, ये नहीं चला है तो ये अनसीन है फ्रेंड्स। पीछे चलाओगे तो अनसीन होता जाएगा फ्रेंड्स। इसका कलर सेट करने के लिए आपको अनसीन पे जाके कलर सिलेक्ट कर लेना है फ्रेंड्स। ये ब्लैक ही रखना है फ्रेंड्स, ये रेगुलर कलर है। अगर आपको दूसरा सिलेक्ट करना है तो सिलेक्ट करके इसे ओके करके चेंज कर सकते हो। फिर से बैकग्राउंड पे जाएंगे, ये फ्रेंड्स है ऑब्जेक्ट आउटलाइन, आप देख सकते हो यहाँ पे आउटलाइन देख सकते हो फ्रेंड्स। ये आउटलाइन है फ्रेंड्स ऑब्जेक्ट का, तो इसे तो यहाँ से ऑब्जेक्ट आउटलाइन से कर सकते हो। ऑब्जेक्ट आउटलाइन को सिलेक्ट करोगे, एडिट पे जाओगे, अगर ग्रीन करना है तो ग्रीन पे सिलेक्ट करोगे, ओके करोगे और ओके। आप देख सकते हो ये ग्रीन हो गया फ्रेंड्स। फिर से जाओगे बैकग्राउंड पे, ग्रिड का कलर आप यहाँ से सेट कर सकते हो। उसे चेंज करना है तो यहाँ पे जाके ग्रिड को सिलेक्ट करोगे, एडिट पे जाओगे, अगर ब्लू करना है तो ब्लू सिलेक्ट करोगे, ओके और फिर से ओके। आप देख सकते हो ये ग्रिड सब ब्लू हो गया फ्रेंड्स। अब फिर से बैकग्राउंड पे जाओगे, ये गाइड फ्रेंड्स, इसको ज़्यादातर चेंज करने की ज़रूरत नहीं रहती है फ्रेंड्स, जैसा है ऐसे ही रहने दो। गाइड बहुत ही कम यूज होता है। तो फ्रेंड्स ये हो गए border, unseen, selected, object outline, grid और गाइड के कलर कैसे सिलेक्ट करना है वो सब हो गया फ्रेंड्स। ये बॉर्डर, अनसीन, मशीन जब आगे पीछे चलाते हो तो कैसा कलर रखना है, सिलेक्टेड मतलब जब भी आप कि, किसी ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करते हो तो वो कौन से कलर तक का हो जाता है वो यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। ऑब्जेक्ट आउटलाइन फ्रेंड्स, ये रही ऑब्जेक्ट आउटलाइन, ग्रिड फ्रेंड्स ये रही ग्रिड, और ये फ्रेंड्स गाइड है फ्रेंड्स। इसको नहीं सेट करोगे तो चलता है फ्रेंड्स। ओके कर दोगे, यहाँ पे आप देख सकते हो सब कलर दिए गए, एक दो तीन चार पाँच छः, ऐसे पंद्रह कलर दिए गए यहाँ पे। अगर ज़्यादा कलर ऐड करना है तो यहाँ से कर सकते हो। इस प्लस पे क्लिक करोगे तो देख सकते हो प्लस होते जाएंगे। अगर माइनस करना है तो ऐसे माइनस कर सकते हो फ्रेंड्स। तो ये हमारा हो गया कलर टूल बार फ्रेंड्स। ये ऑब्जेक्ट का कलर चेंज करना है तो आपको इसे सिलेक्ट करके आप देख सकते हो ऐसे यहाँ पे क्लिक करना है, सिलेक्ट किया, इसे पिंक करना है तो पिंक कलर पे क्लिक करोगे, आप देख सकते हो ये पिंक कलर का हो गया है। मतलब कि आपको जितने भी कलर डिजाइन में बनाना है और जैसा कलर सेट करना है उतने कलर यहाँ से आप सेट कर सकते हो फ्रेंड्स। ये हो गया colour tool bar friends. Friends आज मैं इसमें आपको और दो ऑप्शन दिखाऊंगा कि ये सब रेड कलर के ऑब्जेक्ट कैसे सिलेक्ट करने हैं। अगर आपको सिर्फ रेड ही कलर इसमें देखना है तो वो कैसे देखना है वो मैं यहाँ पे आपको दिखाऊंगा। तो अगर आपको यहाँ पे सिर्फ रेड कलर सिलेक्ट करना है फ्रेंड्स तो आप ऐसा करके नहीं सिलेक्ट कर सकते, दूसरा भी कलर साथ में सिलेक्ट हो जाता है। तो अगर आपको सिर्फ रेड कलर सिलेक्ट करना है तो एडिट में जाओगे, सिलेक्ट बाय में जाओगे और सिलेक्ट बाय कलर, कलर पे जाओगे और यहाँ पे जितने भी कलर हो गए आपके डिजाइन में यहाँ पे दिखाएंगे। अगर आपको सिर्फ रेड सिलेक्ट करना है तो रेड सिलेक्ट करके ओके करोगे तो सब रेड कलर के ऑब्जेक्ट सिलेक्ट हो जाएंगे फ्रेंड्स। तो ऐसा करके आप जिस कलर का ऑब्जेक्ट सब सिलेक्ट करना है वो सिलेक्ट कर सकते हो। एडिट में जाना है, सिलेक्ट बाय कलर, अगर पिंक करना है तो पिंक पे रख के ओके करोगे तो जितने भी पिंक हो गए वो सब सिलेक्ट हो जाएंगे फ्रेंड्स। अगर आपको सिर्फ यहाँ पे रेड कलर देखना है तो यहाँ पे व्यू पे जाओगे, व्यू बाय कलर पे जाओगे, यहाँ पे आप देख सकते हो रेड सिलेक्ट करोगे और ओके करोगे तो आप देख सकते हो सिर्फ रेड ही दिखाई दे रहा है फ्रेंड्स। आपके डिजाइन में कलर सब है लेकिन सिर्फ रेड ही दिखाएगा। और फिर से आपको सब कलर करने हैं तो इसका शॉर्टकट की है शिफ्ट एस फ्रेंड्स, तो आपका सब कलर फिर से आ जाएगा फ्रेंड्स। व्यू बाय कलर का शॉर्टकट की है फ्रेंड्स अल्टर वी और फिर से वी दबाना है तो सिलेक्ट बाय कलर सीधा ही ओपन हो जाएगा। और आप जिस कलर को देखना है, अगर ब्लू देखना है तो ब्लू सिलेक्ट करके ओके करोगे तो सिर्फ ब्लू रहेगा फ्रेंड्स। अगर फिर से सब कलर देखने हैं तो शिफ्ट एस दबाओगे फ्रेंड्स। तो ये दोनों शॉर्टकट की हो गया व्यू बाय कलर का, अल्टर वी वी, पिंक देखना है पिंक सिलेक्ट करोगे पिंक हो गया। फिर से सब कलर देखने हैं तो शिफ्ट एस दबाओगे फ्रेंड्स। यहाँ पे आपके डिजाइन में सिर्फ फ्रेंड्स हाइड होता है, डिलीट नहीं हो जाता है ऑब्जेक्ट, सिर्फ आपको जिस कलर का ऑब्जेक्ट देखना है वही दिखाता है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये हमारा class3 था, इस क्लास में इतना ही। अगले क्लास में मिलेंगे फ्रेंड्स। अगले क्लास में दूसरे टूल बार यहाँ पे आप देख सकते हो, ये सब स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे, डीप में जाएंगे। तो इस क्लास में इतना ही फ्रेंड्स। फ्रेंड्स आपको प्रैक्टिस बहुत करना है, स्टेप बाय स्टेप जाना है। जिस मेनू के बारे में आपको सिखाता हूँ उस मेनू को आपको तीन चार बार देख लेना है ताकि आप भूल ना जाओ फ्रेंड्स। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फ्रेंड्स, और बेल आइकन पे प्रेस कर दे ताकि आने वाले क्लास की भी नोटिफिकेशन आपको मिले और आप बराबर से सीख पाओ फ्रेंड्स। गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।